पहाँ, पाणी नाली का पानी लेओ हूं तो मेरे लिए इसे बड़ी फकर की बात बीए तो इसलिए नेर का पाणी और नाली का पाणी बोरा का पानी ये खराब लेचे है और थारढ ऐ खराब है और 15 तो पानी की प्र जा जा रहे हैं वाहां बहुत अच्छा रिस्पाइब है चोटे चोटे गां से भी मतलब उमीद से जादा लोकों का समर्थन अहुन और जाने से ही जो ये बात सामने आई है कि लोग भाजपा के नीतियों से खास करके किसान वर्ग और ग्रामिन वर्ग ये बहुत ज़्यादा तरस्द है इन्होंने अपना मन मना लिया है कि जल्दी से जल्दी ये इनके पास एक टाइम आना चाहिए ये इनको चुनाओ का इंतजार है ये अगर आज इनके पास कोई ऐसी चीज होती है जिससे वोट वापस ले सकते हैं कब से ले लेते हैं तो ये आपको पता है जैसा की पिछले किसान अंदोलन हुआ उसमें साड़े साथ सो किसानों की जान गई उसमें हमारे हलके के भी कुछ लोग थे तो उसके बाद भी लगातार जो है ये किसानों के विरोध में ही ये सरकार चल रही है हर तरीके से हमारे एरिया में पाने की कमी है खाद के गटे जो पचास किलो के थे वो पंतारिस का किया फिर चारिस का किया तो उस तरीके से अगर देखा जाए किसान विरोदी सारे फैंसले ये ले रहे हैं तो इस करके जो है जनता कांग्रिस की ओर देख रही है और बदलावाणा निस्चेत है ग्रामिन शेतर की बात करें तो सबसे ज्यादा बड़ी जो हमारा जिला करिशिय दा रहीता है तो यहां पर पानी की जो समस्या है जो हमारे नीचे के पानी कड़वे हैं नेरों में पानी कम आ रहा है और टाइम भी घट गया जो बंदी है वो ज्यादा होगी है तो यह समस्या सबसे पहले अगर हमारा हल पानी का होता है हमारे इलाके गा तो उसके बाद यहां विकास के दुआर खुलेंगे और दूसरा रोजगार के अफसर नहीं है हमारे यह चीज़ें हैं जो हमारे यहां सबसे पहले करने वाली है बाकी बुरा हाल तो हर चीज गई है आप देखे दो जार पंद्रह से इन्होंने अनौंस कर रखी है वो दूरा बीच में छोड़ रखा है और खड़े आपको पता ही हैं किस तरह के हैं सारे शेर की सड़कें टुटी हुए हैं स्ट्रीट लाइटे नहीं हैं और आप पानी हैं कर आज बारिश हो जाए तो आप फिर देख लेंगे पांच गंटे की बारिश में पांच ने निकलता हैं यहां से किसी भी तरीके से हर तरीके से विफल है बरस्टाचार का कितना बुरा हाल है आप पांच जार में जो काम होते थे वो पचास पचास जार में जाके आज रिश्वत इतनी चल रही है हर मैक में ड्रावा दिया जाता है भी आ उपर सकते हैं वो सकत के चकर में आप देखें कितना इनका कोई कंट्रोल नहीं किसी चीज़ पर कोई ऐसा निता नहीं है जो कह दे लोगों को भी आई है और मैं आपके काम कर देता हूं तो हमें समझ नहीं आरी भी किस तरह सरकार चल रही है तो कुन कुन से गाम आप ने आप तक ख़वर कर दी है यग लग बगार्दे सिरसाल के के बाकी और भी दूसरे लगों में भी बाकी लोगा लेगे हूं नहीं वह Kiya व। तो यातरा को लेकर किस तरकाТब्षा है उनमें? मैं वोही बितार ही हूं यातरा को लेकर इसलिए ही उत्सा है लोग कांगरिस के समर्थन में है, बीजेपी से तंग हैं और कांगरिस की और देख रहे हैं और बेहन शेलजा जी जो है वो हमारे इलाके से पहले दो बड़ी M.P रही है उनके पिता जी चारवा रहे हैं तो उनको एक एक गाम का एक बच्चे-बच्चे के साथ उनके पुराने लिंक रहे है टच है उनका पुराना इस लके में सिरसाज लोकसभा में तो इस करके उनको लेके भी उत्सा है भी, वो आ रही है, किरिन चोधरी जी आ रही है, रंडीब सुर्जेवाड़ा जी आ रही है, तो सभी निताओं के लिए लोग आखें बिचा के इंतजार कर रहे हैं, जातरा को यही लेके मैं कहना चाहूंगा, ज्यादा से ज्यादा संख सुनें, और वैसे कांगर्स के साथ जुड़ना चाह रहे हैं लोग, आएं खुलके आएं, मैं यह कहना चाहूंगा, तो कौन से तजदे नाम को होगा, कौन सी जगा निजभाट की गई है, 27 जनवरी शनी वार, साटे गैराम बजे और नहीं है नाजमंडी, आएं सभी लोग उनके सब के लिए, वहाँ पे लेडिस के लिए भी अलग से परबंद किया गया है